bhimarmychief Aazad Samaj party के राष्ट्रीय अध्यक्ष चंद्रशेखर आजाद जी जोश खरोशों के साथ नगीना लोकसभा सीट पर चुनाव लड़ने के बाद अब देश के अलग अलग लोकसभा सीटों पर जो है अपना कैंडिडेट उतार रहे हैं। इस कड़ी में आपको बता दूं कि देखिए, देश की राजधानी की दिल्ली के जानी मानी जो सीट है नॉर्थ ईस्ट सीट यानी उत्तरी पूर्वी सीट, जहां से भाजपा के तरफ से मनोज तिवारी खड़े हैं, जबकि इंडिया अलायंस के तरफ से यहाँ के कन्हैया कुमार जी उतारे गए हैं। और आपको बता दूं कि कन्हैया कुमार जो है कांग्रेस के तरफ से, इंडिया अलायंस के तरफ से नॉर्थ ईस्ट सीट पर जो है खड़े हैं, जहां पर कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के साथ अलायंस है। आपको बता दूं कि कन्हैया कुमार की पहचान जो है यह है कि वो जेएनयू के पूर्व छात्र संघ के अध्यक्ष रहे हैं और पहले वो सीपीआईएमएल में थे, लेकिन वो जो है स्थिति को देखते हुए कांग्रेस ज्वाइन कर ली और कांग्रेस से अब जो है नॉर्थ ईस्ट सीट पर जो है कांग्रेस उनको टिकट दी है। और अब लड़ाई जो है मनोज तिवारी और कांग्रेस नेता कन्हैया कुमार के बीच में बचाई जा रही थी। लेकिन आपको बता दूं, देखिए चंद्रशेखर आजाद की जो पार्टी आजाद समाज पार्टी है, आपको बता दूं कि चंद्रशेखर आजाद ने यहां से बबीता यादव पर भरोसा जताया है और नॉर्थ ईस्ट सीट पर जो है आजाद समाज पार्टी से चंद्रशेखर आजाद जी बबीता यादव को टिकट देकर जो है उनको मनोज तिवारी और कन्हैया के कन्हैया कुमार के खिलाफ में उतारने का काम किया है। दोस्तों आपको बता दूं कि जो बबीता कुमारी है पढ़ी लिखी महिला है, इनका जो क्वालिफिकेशन आपको बता दूं कि ये इनके पास बहुत सारी पीजी डिग्री है। इसके अलावे जो बबीता यादव हैं यो आईएएस की जो है एस्पिरेंट रह चुकी हैं और एक अच्छा खासा इनका अनुभव है, पढ़ी लिखी महिला है और वो जो है नॉर्थ ईस्ट सीट पर जो है चुनाव लड़ रही है। लेकिन कमाल की बात यह है कि जो मेन स्ट्रीम की मीडिया है वो लड़ाई नॉर्थ ईस्ट सीट पर जो है मनोज तिवारी और कन्हैया के बीच ही दिखा रही है। ऐसे गोदी मीडिया दिखा रही है जैसे मानो दोस्तों की उस सीट पर जो है कांग्रेस और बीजेपी के अलावा कोई लड़ ही नहीं रहा है। आपको बता दूं कि एक तरफ जहां मनोज तिवारी को मेन स्ट्रीम मीडिया कवर कर रही है, वहीं दूसरी तरफ जो है कन्हैया कुमार को भी ज़्यादा ज़्यादा मेन स्ट्रीम मीडिया जो है कवर कर रही है। लेकिन आपको बता दूं कि बड़े ही दमखम के साथ बबीता यादव जो है चंद्रशेखर आजाद की पार्टी आजाद समाज पार्टी के चुनाव चिन्ह केतली पर जो है चुनाव लड़ रही हैं और दमखम के साथ वो कंपेनिंग भी कर रही है। और ये कहा जा रहा है कि देखिए चंद्रशेखर आजाद जी मनोज तिवारी और कन्हैया कुमार के खिलाफ में प्रचार करने के लिए नॉर्थ ईस्ट सीट पर जो है बबीता यादव के समर्थन में जो है जाने वाले भी हैं। आपको बता दूं कि देखिए बबीता यादव को कितना परसेंट जीतने का चांस जो है दिल्ली के नॉर्थ ईस्ट सीट पर है, इस पर आपको बता देते हैं। देखिए, अगर दिल्ली के नॉर्थ ईस्ट सीट पर जातीय समीकरण की हम बात करें तो दिल्ली के नॉर्थ ईस्ट सीट पर दलित जो वोटर है वो सोलह फीसदी है, मुस्लिम जो है तेईस फीसदी है, ब्राह्मण ग्यारह फीसदी, वैश्य यानी जो बनिया है वो चार पॉइंट पाँच जीरो परसेंट है, पंजाबी जो है चार फीसदी है, गुर्जर सात पॉइंट पाँच जीरो प्रतिशत है, ओबीसी जो है बीस फीसदी के करीब है। और इसके अलावा आपको बता दूं कि उत्तर पूर्वी जो सीट पर पूर्वांचली मतदाता करीब अट्ठाईस फीसदी है, यानी बिहार और पूर्वी यूपी के मतदाता बड़ी संख्या में हैं। इसके अलावा तेईस फीसदी मुस्लिम वोटर काफ़ी अहम और निर्णायक भूमिका में है। आपको बता दूं दोस्तों, देखिए जो दिल्ली के नॉर्थ ईस्ट लोकसभा सीट है, यहाँ पर अगर दलितों का और मुसलमानों का गठबंधन हो गया और इनका एक तरफा वोट चंद्रशेखर आज़ाद की प्रत्याशी बबीता यादव को पड़ जाता है तो बबीता यादव जो है यहाँ से सीट निकाल लेंगी। वो कैसे? तो जिस तरीके से दोस्तों आप आबादी देखिए कि सबसे अगर ज़्यादा किसी की आबादी नॉर्थ ईस्ट सीट लोकसभा पर है तो है दलितों की और मुसलमानों का, और दलित और मुसलमानों का एक तरफा वोट बबीता यादव का पड़ गया तो निश्चित तौर पर ये सीट जो है बबीता यादव निकाल लेगी। देखिए, बबीता यादव ओबीसी जाति से बिलोंग करती हैं और ये दलितों और मुस्लिमों के अलावा जो है ओबीसी वर्ग के एक बहुत बड़े जो वोट है अपने तरफ जो है शिफ्ट करेंगे, ट्रांसफ़र करेंगी और ये अपने आप में बड़ी बात है। लेकिन बबीता यादव जीत ना पाए इसके लिए जो मेन स्ट्रीम की मीडिया है, जो गोदी मीडिया है, वो जो है बबीता यादव को चुनावी रैलियों को कवर नहीं कर रहा है, इनको दिखा नहीं रहा है। लोकसभा जो सीट है, आपको बता दूं कि नॉर्थ ईस्ट सीट पर जो है पांचवें चरण में मतदान होने हैं और ऐसा कहा जा रहा है कि सात मई को यहाँ पर जो है मतदान संपन्न होगा। और ऐसे में जो है जो मेन स्ट्रीम गोदी मीडिया है सिर्फ और सिर्फ कन्हैया कुमार और बीजेपी जो सांसद हैं मनोज तिवारी को ही कवर कर रही है। वैसे लोग सवाल ये भी खड़ा कर रहे हैं कि मनोज तिवारी की रवैया को दिल्ली की जनता देख चुकी है, कन्हैया कुमार किस तरीके से पार्टी बदलते रहते हैं। जब वो सीपीआईएमएल में थे तो कहते थे कि छुआछूत से आज़ादी चाहिए, पाखंडवाद से आज़ादी चाहिए, और वो आज़ादी की बात करने वाले कन्हैया कुमार जब कांग्रेस में शामिल होते हैं तो वो खुद पाखंडवाद जो है शुरू कर देते हैं। इसको लेकर कन्हैया कुमार हो या फिर मनोज तिवारी है, उसको लेकर जनता इनकी चालों को समझ चुकी है। लेकिन बबीता यादव को अगर मेन स्ट्रीम मीडिया आज से कवर करना शुरू कर दे तो बबीता यादव को जो है मेहनत जिस तरीके से कर रही हैं वो चुनाव निकाल लेगी। इसलिए दोस्तों आपको बता दूं कि अपना मीडिया जो है असली मीडिया सोशल मीडिया है और सोशल मीडिया ही सिर्फ बबीता यादव को जो है कवर कर रहा है। आपको बता दूं कि जो मेन स्ट्रीम की मीडिया है वो सिर्फ और सिर्फ कन्हैया कुमार और मनोज तिवारी को कवर कर रहा है। लेकिन क्या दोस्तों आपको लगता है कि कन्हैया कुमार और मनोज तिवारी के बीच में चंद्रशेखर आज़ाद जी जो है बबीता यादव को प्रत्याशी घोषित किए हैं, जिनके समर्थन में हाल फिलहाल में बहुत जल्द चंद्रशेखर आज़ाद जी उनके समर्थन में भी दिल्ली के नॉर्थ ईस्ट सीट लोकसभा सीट पर जो है कंपेनिंग करने वाले हैं। तो क्या आपको लगता है कि चंद्रशेखर आज़ाद की कंपेनिंग के बाद जो है जो मनोज तिवारी हैं और कन्हैया कुमार हैं उनके वोटरों पर जो है इफेक्ट पड़ेगा? कमेंट कर दीजिए। वीडियो Jantantra Khabar के यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लीजिए। बाकी मैं नंद बसंत हूँ, कैमरे पर साथी हैं एडिटर हरेंद्र बसंत जी। बहुत बहुत धन्यवाद।